आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न है, मृदा पार्श्वचित्र का आरेख बनाइए। तो यहाँ पर हमें बनाना है soil profile. Soil profile क्या होती है? जो हमारी मृदा होती है उसके ऊपर या उसके नीचे पृथ्वी में विभिन्न स्तर पाए जाते हैं, उन स्तरों को बनाना है हमें। यहाँ पर हम शुरू करते हैं सबसे नीचे से। तो यहाँ पर जो सबसे नीचे वाली परत पाई जाती है मृदा की, वो मृदा नहीं होती, होती बल्कि यहाँ पर आपको मिलेंगी चट्टानें। तो यहाँ पर सबसे नीचे वाली जो परत होती है उसमें हमें चट्टानें मिलती हैं। इस परत को हम कहते हैं आर हॉरिजोन। तो इसे कहा जाता है आर हॉरिजोन। ये जो आर हॉरिजोन होता है इसके ऊपर क्या होता है, अब यहाँ पर ये जो चट्टानें होंगी ये टूटेंगी और टूटने से मृदा की एक और परत बनेगी जहाँ पर आपको टूटी हुई चट्टानें या हम कहेंगे कि पत्थर मिलेंगे। तो ये पत्थर मिलेंगे, ये आपका दूसरा होरिजोन होता है जिसको हम कहते हैं सी होरिजोन। तो वो, वो होरिजोन जिसमें पत्थर मिलते हैं उसे कहा जाता है सी होरिजोन। उसके ऊपर हम देखेंगे ये पत्थर और टूटेंगे और टूटने से बनाई जाएगी मृदा या टूटने से बनेगी क्या, मृदा बनेगी। ये जो मृदा होती है ये आपकी ऐसी मृदा होती है जिसमें ज़्यादातर या अधिक मात्रा में रेत होती है। तो रेत होती है और रेत के साथ साथ यहाँ पर आपके होते हैं क्या, छोटे पत्थर। तो रेत और रेत के साथ छोटे पत्थर मौजूद होते हैं जिस परत में आपकी मृदा की, उसको हम कहते हैं बी होरिजोन। तो इसे कहा जाता है बी होरिजोन। अब ये जो बी होरिजोन होता है इसके ऊपर हमारा पाया जाता है क्या, इसके ऊपर पाया जाता है एक होरिजोन और जिसे हम कहते हैं ई होरिजोन। ई होरिजोन, ये जो ई होरिजोन होती है इसमें हम देखेंगे कि ये जो रेत है, रेत के साथ जो छोटे पत्थर थे वो और टूटे हैं और टूट कर एक आपकी परत बनाई है जिसे हम कहते हैं एल्यूवियल परत। इसके अंदर जो मृदा होगी वो अलूवियल प्रकार की होगी, मतलब यहाँ पर जो मृदा होगी उसमें रेत होगी या बालू होगी, उसके साथ साथ थोड़ी बहुत आपकी होगी क्या, चिकनी मिट्टी, और चिकनी मिट्टी के साथ ह्यूमस भी होगी कुछ मात्रा में। तो उसे कहा जाता है ई होरिजोन। और इसके ऊपर पाया जाएगा आपका ए होरिजोन। ए होरिजोन मृदा का वह भाग होता है जो कि पूरी तरह से उर्वरक होता है। इसमें उर्वरक क्यों होता है, क्यों? क्योंकि इसमें ह्यूमस होती है।
ह्यूमस होने के कारण यही भाग होता है मृदा का, जिसके कारण पौधे इसमें उगाए जाते हैं, क्योंकि ये पूरी तरह से उर्वर होता है, इसमें उर्वरता होती है। तो ये ह्यूमस होगी जिसे हम ए होरिजोन कहेंगे। तो इस प्रकार से जो आपकी मृदा है उसके पार्श्व चित्र में हमें आपके पांच होरिजोन दिखाई देंगे। सबसे नीचे वाला जिसमें चट्टाने होंगी आर कहलाएगा, उसके बाद ये चट्टाने टूटेंगी, पत्थर बनेंगे, सी होरिजोन कहलाएगा। फिर आपका ऐसा स्थान होगा जहां पर रेत होगी और छोटे पत्थर होंगे, उसे बी होरिजोन कहेंगे। इसी में बारिश का पानी बहकर आता है और रुक जाता है, तो ये बी होरिजोन होगा। फिर ई जहां पर आपके रेत, चिकनी मिट्टी इस प्रकार के होंगे, छोटे पत्थर टूटेंगे तो वह अलुवियल प्रकार की मृदा बनाएगी, ई होरिजोन कहलाएगा। और उसके ऊपर या सबसे ऊपर वाला जो कहलाता है वो ह्यूमस, वो भूमि की उर्वर परत होती है। इसके कारण ही हम भूमि में पौधों को उगा सकते हैं। तो ये हो गए आपकी मृदा का पार्श्व चित्र। आशा करते हैं आपको प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।